Hello everyone, welcome to my channel.
आज हम बनाने वाले हैं एक झटपट से बनने वाली क्रिस्पी कुरकुरी पोहा चकली। ना ये ज़्यादा ऑयल पिएगी ना मुलायम होगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो एक कप मैंने पोहा लिया है, जो हम कांदा पोहे खाते हैं ना, वही हमें पोहा लेना है एक कप। उसी कप से आधा कप हमें लेना है Roasted Chana Dal. तो अगर आपके पास मेजरमेंट कप नहीं है तो कोई भी कटोरी आप सेट करिए, उसी कटोरी से सारे आप मेजरमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने फाइनली पाउडर बना ली है। तो इसे हमें छान के लेना है ताकि जो बड़े चंक्स रहेंगे तो वो साइड हो जाएंगे।
ये जो मैंने आपको मेजरमेंट बताया है ये एकदम परफेक्ट है। इसी से आपकी जो चकली है वो क्रिस्पी कुरकुरे बन जाती है, बिल्कुल भी ऑयल नहीं पीती या सॉफ्ट नहीं होती। तो यहाँ पे मैंने उसी कप से डेढ़ कप लिया है चावल का आटा। तो आप घर पे भी चावल का आटा बना सकते हैं या फिर मार्केट से भी ले आ सकते हैं। तो ये मैंने मार्केट से ही ख़रीदा था। तो इसे भी हम छान के लेंगे।
अभी इसमें जाएंगे सारे मसाले। तो एक teaspoon red chilli powder, one four teaspoon Haldi powder, एक टीस्पून मैंने लिया है धनिया पाउडर, यहाँ पे हाफ टी स्पून अजवाइन लिया है। इसे हम इस तरीके से क्रश करके डालेंगे, इससे और भी ज़्यादा स्वाद बढ़ता है। एक टीस्पून रोस्टेड जीरा पाउडर और दो टेबलस्पून हमें लेना है तिल और नमक। तो इसे हमें पहले मिक्स कर लेना है, सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाए पूरे आटे में।
तो यहाँ पे मैंने चार टेबलस्पून ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया है, उसे हम इसमें डालेंगे। एकदम से डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके नहीं डालना है। इसे हमें मिक्स करना है एक स्पून से,
अदरवाइज़ आपका हाथ जल सकता है। तो ये अभी थोड़ा सा गर्म ही है, तो इसे हम हाथ से ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोनों हाथ से रब करके मिक्स करना है ताकि ये जो तेल का मोयन है वो सारे आटे में अच्छे से मिक्स हो जाए। यही बहुत ही ज़रूरी है, इसी से ही हमारी चकली क्रिस्पी कुरकुरी बन जाती है और बिल्कुल भी ऑयली नहीं होती। अगर आपने ऑयल ज़्यादा लिया तो चकली ऑयली भी बन सकती है, क्रिस्पी नहीं बनेगी। तो ऑयल बहुत ही ज़रूरी है। तो इस तरीके से मैंने आटे में पूरा ऑयल मिक्स कर लिया है। आटे को मैं बाइंड करके देख रही हूँ, ये अच्छे से बाइंड हो रहा है। तो ये जो ऑयल का मोयन हमने बनाया था ये परफेक्ट है।
अगर आपको लगे कि आपका आटा बाइंड नहीं हो रहा है तो एक टेबलस्पून ऑयल को अच्छे से गर्म करिए और फिर से आटे में मिक्स करिए। अब हम इसे गूंदेंगे। तो गूंदने के लिए हमें नॉर्मल पानी का यूज़ नहीं करना है, अच्छा सा खोलता हुआ पानी ही यूज़ करें। तो आप देख सकते हैं ये पानी मैंने अच्छे से बॉईल कर लिया है। इसे हमें थोड़ा-थोड़ा करके आटे में डाल के एक स्पून से मिक्स करिए, एकदम से पूरा पानी मत डालिए। तो यहाँ पे मैंने दो कप पानी लिया था, तो थोड़ा-थोड़ा करके हम इसमें डाल के अच्छे से स्पून से मिक्स करेंगे।
आटे में पानी डाल के थोड़ा आटे को गीला करके हमें इसे पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने देना है, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा गर्म है। पाँच मिनट के बाद हम इसे अच्छे से गूंद लेंगे। ये हल्का गर्म होना चाहिए, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं होना चाहिए, अदरवाइज़ आपकी चकली अच्छी नहीं बनेगी। हम छू सके इतना गर्म होना चाहिए। डो बनाने के लिए हमें गर्म पानी का यूज़ करना है और पानी हमें थोड़ा-थोड़ा करके ही डालना है। डो हमें बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं करना है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है। जैसे हम
रोटियों के लिए डो बनाते हैं ना, वैसा ही रखना है। अगर आप डो को बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रखेंगे तो आपकी जो चकली है वो बहुत ज़्यादा ऑयली बनेगी, क्योंकि वो ऑयल ज़्यादा पिएगी। तो हमारा डो बिल्कुल रेडी हुआ है। इसे हम पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने रख देंगे। तब तक चकली का मोल्ड को हम ऑयल लगा लेंगे ताकि डो चकली के मोल्ड को चिपक ना जाए। तो यहाँ पे मोल्ड भी हमारा रेडी हो गया है। मोल्ड हमारा रेडी हो गया है, जिसके ऊपर हम चकली बनाएंगे उसमें हम थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे ताकि चकली चिपके ना। तो अब हम बनाएंगे चकली। गैस पर मैंने ऑयल भी गर्म करने रख दिया है।
चकली बनाते टाइम ये बिल्कुल भी टूट नहीं रही है। अगर आप डो अच्छे से गूंदेंगे नहीं तो आपकी चकली इस तरीके से परफेक्ट नहीं बनेगी, बीच बीच में टूटेगी। और जो एंड पॉइंट है उसे हमें इस तरीके से हल्का सा प्रेस करना है। डीप फ्राई करते टाइम चकली की लेयर अलग अलग नहीं निकलेगी। तो आप देख सकते हैं हल्का सा मैंने प्रेस किया है। तो सिर्फ मैंने थाली भर के ही चकली बनाई है। इसे ही हम पहले डीप फ्राई कर लेंगे और जो डो है उसे हमें ढक कर रखना है।
अब हम यहाँ पे ऑयल चेक कर लेंगे। थोड़ा सा डो डाल के मैंने देखा है डो ऊपर आ रहा है, मतलब हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है।
अभी हम चकली को डीप फ्राई करेंगे। डीप फ्राई करते टाइम गैस का फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है। जैसे ही आप चकली को ऑयल में डालते हो तुरंत हमें उसे स्पून से हिलाना नहीं है जब तक ये हल्की सी क्रिस्पी नहीं होती। तो यहाँ पे मैंने चेक किया है ये हल्की सी क्रिस्पी हो गई है, तो इसे हम टर्न कर लेंगे।
अभी आप देख सकते हैं बबल्स बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। जैसे ही हल्के बबल्स कम हो जाते हैं तुरंत हमें चकली को निकाल लेनी है। तो आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा अच्छा कलर आया है और ये क्रिस्पी भी बनी है। तो इसे हम एक टिश्यू पेपर में निकालेंगे ताकि एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। तो इसी तरीके से हम सारी चकली बनाकर रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारी चकली बिल्कुल रेडी हो गई है। आप देख सकते हैं दिखने में ही कितनी ज़्यादा डिलीशियस लग रही है, बिल्कुल भी ऑयली नहीं है और बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनी थी।
तो मैं आपको पास से भी दिखा देती हूँ, बिल्कुल भी ऑयली नहीं बनी और बहुत ज़्यादा क्रिस्पी भी बनी। आप आवाज़ सुन सकते हैं।
आप इसे महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी या सॉफ्ट नहीं होगी। खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, आपको लगेगा ही नहीं कि ये पोहा की हमने चकली बनाई है। तो इस दिवाली में आप पोहा की चकली ज़रूर ट्राई करिए, सबको बहुत पसंद आने वाली है।
अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। ऐसे ही डिलीशियस वीडियोस के लिए आप अपने चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं हम नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।